नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर अजय, मेरे YouTube channel doctor Ajay Kumar Singh में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे sprain के बारे में, यानी कि मोच के बारे में। आपने सुना होगा बहुत सारे ऐसे खिलाड़ी होते हैं खेल के दौरान दौड़ते रहते हैं, या फिर जैसे कि अगर वो हॉकी प्लेयर हैं या फिर फुटबॉलर हैं या फिर क्रिकेटर हैं या फिर रनर हैं, तो आपने सुना होगा कि वो दौड़ रहे हैं दौड़ रहे हैं या खेल रहे हैं, उस बीच में क्या होता है उनके एंकल ट्विस्ट कर जाती है, या फिर उनके नी में क्या होता है कि प्रेशर बनता है और वो गिर जाते हैं, ट्विस्ट कर जाता है वो। या फिर आपने ये भी सुना होगा कि कोई वेट लिफ्टर है और वेट को उठाने की कोशिश करता है, रिस्ट क्या होता है कि उसके ट्विस्ट कर जाते हैं, घूम जाता है, या फिर एल्बो क्या होता है कि ट्विस्ट कर जाता है। तो दोस्तों ये क्या है, sprain है। एक टर्म आता है दोस्तों इसमें कि ये sprain क्या होता है और स्ट्रेन क्या होता है। sprain का मतलब ये समझ लीजिए आपकी दो हड्डियों को बांधने वाले जो लिगामेंट होते हैं उसमें अगर खिंचाव आ जाता है तो वो sprain है। और स्ट्रेन क्या है दोस्तों, मांसपेशियों का एंडिंग पार्ट या बीच का पार्ट, चाहे वो टेंडन से ही पार्ट क्यों हो, उसमें अगर खिंचाव अगर आ जाता है, जहां से वो बोनी पार्ट से निकल रहा है उस जगह पर भी अगर खिंचाव आ जाता है तो वो क्या है दोस्तों, स्ट्रेन है। अब दोस्तों हम लोग बात करते हैं कि ये किनको हो सकता है। अगर देखा जाए तो ये ज़्यादातर जो है खिलाड़ियों में होता है, और अगर बात की जाए कि ये महिलाओं में ज़्यादा होता है या पुरुषों में होता है, तो जो खिलाड़ी हैं उन्हें ये ज़्यादा होता है। अब दोस्तों हम लोग बात करेंगे कि आम लोगों में ये होता है कि नहीं। आम लोगों में भी होता है। अगर आप अनवांटेड तरीके से अगर आप कोई चीज़ को उठाने की कोशिश करते हैं तो उस कंडीशन में अगर प्रॉपर सपोर्ट नहीं मिलता है, उस कंडीशन में क्या होता है, आपके रिस्ट में ये चीज़ हो सकता है, यानी कि ये sprain हो सकता है, आपके एल्बो में हो सकता है। या फिर अगर आपने हाई शूज़ का इस्तेमाल किया, हाई हील वाले शूज़ का इस्तेमाल किया है, या फिर आपने सैंडल का इस्तेमाल किया है, उस कंडीशन में भी अगर आपका पैर ट्विस्ट कर जाता है, आपका एंकल ट्विस्ट कर जाते हैं, तो ऐसे कंडीशन में अनबैलेंस होने के बाद से ये प्रॉब्लम हो सकता है। अब दोस्तों अगर इस तरह का इंजरी हो जाता है तो आपको क्या करना चाहिए। सबसे पहले दोस्तों अगर इसी तरह का इंजरी कभी भी किसी के साथ अगर होता है तो सबसे पहले आपको क्या करना चाहिए, एक फॉर्मूला है उसे आपको जानना चाहिए। कभी भी खींचतान नहीं करना चाहिए ऐसे लोग। करना क्या चाहिए, एक फॉर्मूला वो क्या है, प्राइस, P R I C E। अब इस प्राइस का मतलब क्या होता है, पी से होता है प्रोटेक्शन। कभी भी अगर आपको ये लग रहा है कि sprain का कंडीशन है तो ऐसे कंडीशन में क्या है दोस्तों, प्रोटेक्शन करना चाहिए, उसका बचाव करना चाहिए, मतलब उसमें छेड़छाड़ नहीं करनी चाहिए। उसके बाद दोस्तों क्या होता है, आर, आर से क्या होता है कि उसको रेस्ट देना चाहिए। और देन उसके बाद क्या आता है, आई, आई से उसको आइसिंग करनी चाहिए, और सी से क्या है उसको कंप्रेशन बैंडेज का इस्तेमाल करना चाहिए उसके ऊपर में, और देन ई से क्या है एलिवेट, उसे उठा करके रख देना चाहिए, यानी अपने हार्ट लेवल से ऊपर। अगर लोअर लिम्ब है उसको पेशेंट को सुला करके हार्ट लेवल से ऊपर पैर को एलिवेट करके रखना चाहिए, अगर हाथ का है तो उसको इस तरह से रेस्ट पोजीशन में रखना चाहिए। दोस्तों अगर इस फॉर्मूले को अगर आप जानते हैं तो बहुत प्रॉपर वे में आप तरीके से treatment कर सकते हैं। उसके बाद अगर आपको लगता है कि इंजरी का लेवल अगर आपको समझ में अगर आ रहा है कि ये फर्स्ट ग्रेड का इंजरी हो सकता है, सेकेंड ग्रेड का हो सकता है, थर्ड ग्रेड का हो सकता है, तो दोस्तों इसके लिए क्या है, एमआरआई टेस्ट की सहायता ली जाती है। ये जब डिटेक्ट हो जाता है कि ये फर्स्ट ग्रेड है, सेकेंड ग्रेड है या थर्ड ग्रेड है, अगर आपको लगता है कि ये केस को हैंडल किया जा सकता है, देन आप अगर लगता है कि ये केस हैंडल नहीं हो सकता है, ग्रेड इसका इंजरी काफ़ी डीप तक है, तो ऐसे कंडीशन में इसे किसी अच्छे क्वालिफाइड जो है ऑर्थोपेडिक सर्जन के पास भेज देना चाहिए या फिर sports injury वाले डॉक्टर के पास भेज देना चाहिए। अब दोस्तों हम लोग बात करते हैं कि इसमें जो है आपको क्या-क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहले मैंने अभी आपको बताया कि प्राइस फार्मूला को आपको जानना है, यानी कि जिस जगह पर इंजरी हुआ है उस जगह का मूवमेंट नहीं करना चाहिए, उसको रेस्ट में रखना चाहिए। कम से कम तीन दिन तक आइसिंग करनी चाहिए, कम से कम तीन दिन तक आइसिंग करनी चाहिए। देन उसके बाद से आप हॉट फर्मेंटेशन, उसके बाद आप कंट्रास्ट बात कर सकते हैं। अब दोस्तों हम लोग बात करते हैं कि जनरली जो है ये ज़्यादातर किस पार्ट में देखने के लिए मिलता है। अगर बात की जाए तो ये आपको जनरली एंकल में और नी में देखने के लिए मिलता है, रिस्ट में, एल्बो में कम मिलता है। अब हम लोग बात करते हैं कि होम्योपैथ इसमें कितनी कारगर है और होम्योपैथ की कौन सी बेहतरीन दवाइयां हैं जो अगर ऐसा इंजरी आपके साथ अगर होता है, sprain होता है, तो आप उसे ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले जो इसमें आती है मेडिसिन वो है अर्निका। अर्निका किसी भी तरह का अगर मैकेनिकल इंजरी हुआ है, खिंचाव हो गया है, sprain है, स्ट्रेन है, ऐसे कंडीशन में अगर उस जगह पर पेन है, अगर उस जगह पर रेडनेस है, पेशेंट के पास जब जाते हैं उस जगह को टच करने की कोशिश करते हैं, पेशेंट अपना हाथ खींचता है, दैट मीन्स वो इंडिकेट करता है कि ये पेशेंट अर्निका का पेशेंट है और वहाँ पर अर्निका देना चाहिए। अर्निका शुरुआती दौर में जब ज़्यादा अगर आपको प्रॉब्लम होता है तो ऐसे कंडीशन में दोस्तों आपको 200 पावर का अर्निका देना है। 200 पावर का अर्निका आपको दो बूंद सुबह, दो बूंद दोपहर, दो बूंद शाम। जैसे सपोज दैट मैं आपको बताता हूँ कि ये मेरे हाथ में अर्निका है, अब इसे अगर मुझे लेना है तो आप इस तरह से इसे खोल करके आप डायरेक्ट टंग पे दो बूंद सुबह, दो बूंद दोपहर, दो बूंद शाम ले सकते हैं। अब दोस्तों उसके बाद से लाइन ऑफ ट्रीटमेंट क्या होता है, उसके बाद जब थोड़ा लगे कि पेशेंट को काफ़ी आराम हो गया है तो कोशिश करना चाहिए जिस जगह पर चोट लगा हुआ है, यानी कि जिस जगह पर sprain है, उस जगह का मूवमेंट नहीं होना चाहिए, उसे प्रॉपर सपोर्ट देकर के कम से कम 21 दिन तक, अगर अगर फर्स्ट ग्रेड में है तो कम से कम 15 दिन, अगर सेकेंड ग्रेड में है तो ऐसे अगर देखा जाए तो डेढ़ महीने से दो महीने तक उसे रेस्ट में रखा जाता है। अगर थर्ड ग्रेड का इंजरी है तो आप ऑर्थोपेडिक सर्जन को बोल दें, हो सकता है कि सर्जरी के भी उसमें रिक्वायरमेंट हो जाए आपको। अब दोस्तों हम लोग बात करते हैं कि सेकेंड कंडीशन में अर्निका के बाद से जब पेशेंट का थोड़ा दर्द कम हो जाता है उसके बाद क्या देना चाहिए। जब पेशेंट का थोड़ा दर्द कम हो जाता है तो उस कंडीशन में आपको देना चाहिए रूटा, और रूटा का पावर क्या रहेगा, थर्टी पोटेंसी में देना चाहिए, दो बूंद सुबह, दो बूंद दोपहर, दो बूंद शाम, दो बूंद रात।
अगर दोस्तों इस तरह से अगर आप लगता है कि पेशेंट को बीच बीच में अगर दर्द हो रहा है तो आप दो दो बूंद का जो ड्यूरेशन है उसे आप बढ़ा सकते हैं, आप उसे तीन तीन घंटे के अंतराल पर दे सकते हैं। अब दोस्तों इसके बाद दो मेडिसिन आती है। अगर पेशेंट को रेस्ट में भी पेन हो रहा है, अगर पेशेंट को मूवमेंट से पेन हो रहा है, तो ऐसे कंडीशन में दो मेडिसिन के नाम आते हैं। एक होता है रस्टक्स, दूसरा होता है ब्रायनिया। अब ये आपको सिलेक्ट करना है कि कौन सा मेडिसिन इस पेशेंट को दिया जाए। सबसे पहले जो मैंने आपको बताया अर्निका देना चाहिए, उसके बाद से क्या है रूटा देना चाहिए। देन उसके बाद से कंडीशन क्या आता है, जब पेशेंट थोड़ा सा स्टेबल हो जाए, थोड़ा आराम लगने लगे पेशेंट को, उस कंडीशन के बाद से पेशेंट को क्या देना चाहिए, ये डिपेंड करता है पेशेंट के कंडीशन में, यानी कि वो ब्रायनिया का पेशेंट है या रस्टक्स का पेशेंट है। अगर पेशेंट रेस्ट में है और उसे पेन हो रहा है, थोड़ा सा मूवमेंट करता है पेन चालू हो जा रहा है, थोड़ा भी मूवमेंट करता है पेन चालू हो जाता है, रेस्ट में है पेन हो जाता है, ऐसे कंडीशन में दोस्तों उसे देना है रस्टक्स थर्टी पोटेंसी में, दो बूंद सुबह, दो बूंद दोपहर, दो बूंद शाम, दो बूंद रात। अब दोस्तों इसकी जो दूसरी मेडिसिन है ब्रायनिया, ब्रायनिया का कंडीशन कैसा देखने के लिए मिलेगा। ब्रायनिया के साथ क्या होगा दोस्तों कि पेशेंट जैसे ही मूवमेंट करने की कोशिश करता है उस समय थोड़ा पेन होता है, लेकिन जैसे जैसे थोड़ा और मूवमेंट करता है उसका पेन बढ़ता चला जाता है। तो ऐसे कंडीशन में जब मूवमेंट के साथ साथ पेन बढ़ता चला जाता है तो ऐसे कंडीशन में दोस्तों उसे देना है ब्रायनिया। ऐसा करके आप पेशेंट को जो है पंद्रह दिन, बीस दिन, एक महीने तक मेडिसिन दे सकते हैं और आपको जो रूटा जो है वो आपको देते रहनी है। अब दोस्तों बीच बीच में देने के लिए क्या है कि बहुत सारी कंपनियां अपनी अपनी मेडिसिन बनाती है, जैसे कि रैकवेज की कोई मेडिसिन आती है आर फिफ्टी फाइव के नाम से, ट्रॉमानेट के नाम से बर्नेट की आती है मेडिसिन, एडल कंपनी की एक मेडिसिन आती है एडल ट्वेंटी सेवन के नाम से, इन्फ्लेमर के नाम से। आप इसे बीच बीच में मरीजों को दे सकते हैं। उससे क्या होता है कि सपोर्टिव ये पेटेंट मेडिसिन होती है, इसे सपोर्टिव के रूप में आप मान सकते हैं कि ये थोड़ा सपोर्ट देती है और पेशेंट को आराम होता है। तो दोस्तों मैंने अभी आपको बताया कि sprain वाले कंडीशन में क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। सबसे पहले मैंने बताया कि रेस्ट में रखना चाहिए और कोशिश करना चाहिए कि मूवमेंट ना हो, और देन कोशिश करना चाहिए अगर इस बीच में अगर कोई आपके नज़दीक में अगर कोई फिजियोथेरेपिस्ट है तो उससे मिल करके फिजियोथेरेपी जरूर लेना चाहिए, क्योंकि दोस्तों जब आप फिजियोथेरेपी लेते हैं और साथ में मेडिसिन लेते हैं तो उसके काफ़ी अच्छे रिजल्ट आते हैं। क्योंकि फिजियोथेरेपी में सॉफ्ट टिश्यू को हीलअप करने के लिए काफ़ी अच्छे अच्छे मशीन, इक्विपमेंट और एक्सरसाइज होते हैं। तो दोस्तों मैं समझता हूं कि ये मेरा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। दोस्तों इस तरह का मैं हर समय आपके लिए नॉलेजेबल वीडियो बनाते रहता हूं। तो इसो इसी के साथ में जय हिंद, जय भारत।